हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब लोग? आई होप बहुत ही अच्छे होंगे। तो शाम का टाइम हो रहा था और मैं किचन में गई चाय बनाने के लिए। तो मैंने देखा कि आज नमकीन भी ख़त्म हो गई और मैंने चने बनाए थे ना रोस्टेड वाले बना के रखे थे, वो भी ख़त्म हो गए। फिर मैंने सोचा यार चाय के साथ तो मतलब कुछ चाहिए snacks, तो मैंने कहा, मैंने देखा तो मुरमुरे रखे हुए थे, काफ़ी टाइम से रखे हुए थे, तो मैं इसका यूज़ नहीं कर पाई थी। तो मैंने कहा चलो आज इसका कुछ ईजी से snacks बनाते हैं टी टाइम के लिए। तो मैंने सोचा मैं अपने ऑडियंस के साथ भी शेयर कर लेती हूँ, क्योंकि सबके साथ होता होगा ना, कई लोग चाय ऐसे खाली नहीं पी पाते और मेरे साथ है कि मतलब मतलब मुझे कुछ ना नमक का चाहिए होता है चाय के साथ। दो टाइम ही पीती हूँ बट फिर भी मुझे चाहिए होता है। तो यहाँ पे ना मैंने सारी चीज़ें निकाल ली हैं, जैसे मुरमुरे हो गया, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स थे, थोड़ा सा मखाना और थोड़ी सी किशमिश। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ऑयल लिया है और उसमें मैं काजू और बादाम को थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। ज़्यादा नहीं करेंगे, थोड़ा सा ही करेंगे ताकि जो थोड़े से कुरकुरे से लगे और थोड़े रोस्टेड हो जाएंगे ना, तो इनका जो फ्लेवर है ना बहुत अच्छा आता है और ये चाय के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। ये वाला जो snacks है ना बहुत अच्छा लगता है। और आप लोग चाहो तो इसमें पोहा भी ऐड कर सकते हो, जो पोहा आता है ना नागपुरी पोहा, बड़ा वाला पतला वाला, वो भी ऐड कर सकते हो। murmure makhana mixture आप कुछ भी बोल सकते हो इसको। उसके बाद फिर मैंने उसी तेल में थोड़ी सी किशमिश को भी अच्छे से फ्राई कर लिया है। ज़्यादा देर नहीं किया है, थोड़ा सा ही किया है किया है क्योंकि किशमिश को ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्राई होने में, जलाना नहीं है किसी भी चीज़ को। और इन सब चीज़ों को शुरू करने से पहले मैं आपसे बोलना चाहूँगी कि अगर आप अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। किशमिश निकालने के बाद अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है और अब मैं इसमें डालूँगी मखाना। मैं हल्दी इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि मुझे ना अच्छा सा कलर चाहिए था हल्दी का, येलो कलर, तो इसलिए मैंने यहाँ पे तेल में ही हल्दी डाल दी ताकि वो पूरे मखानों में अच्छे से मिक्स हो जाए। और मखाने को तब तक हम फ्राई करेंगे low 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 to medium flame में, जब तक कि वो बिल्कुल क्रंची से नहीं हो जाते। क्योंकि क्या हुआ था ना, मैंने पैकेट खोल दिया था और ये थोड़े से ना इनमें हवा लग गई थी, तो हवा लगने के बाद क्या हुआ, ये थोड़े सॉगी से हो जाते हैं, मतलब सॉफ्ट हो जाते हैं। तो इसलिए हम लोग इसको धीमी आंच में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये बिल्कुल कुरकुरे ना हो जाए। तो यहाँ पे देखिए पाँच मिनट मैंने लो फ्लेम पे इसको फ्राई किया है, लो टू मीडियम फ्लेम पे, तो ये अच्छे से पक गए हैं। अब इसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे हमारे मखाने भी हो गए हैं। मखाने होने के बाद अब मैंने इसमें फिर से थोड़ा सा तेल डाला है। मैंने तेल एक साथ नहीं डाला था, नहीं तो क्या होता है ना वो पूरा तेल भी ख़राब हो जाता है और बहुत ज़्यादा तेल लग जाता है। उसके बाद अब इस ऑयल में मैंने डाला है थोड़ा सा जीरा। अब मैं यहाँ पे डालूंगी थोड़ी सी ये दाल आती है, चटनी वाली दाल आती है, चने की भुनी हुई दाल रहती है, ये है, और हरी मिर्च डाली है और मीठी नीम के पत्ते मैंने थोड़े से ज़्यादा ही डाल दिए हैं, तीन से चार डंठल जो होता है ना वो डाल दिया है ताकि टेस्ट अच्छा आए। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया मुझे अच्छा सा कलर चाहिए था इसलिए मैंने इसमें हल्दी डाल दी है। और इसको अब हम लोग दो से तीन मिनट अच्छे से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट अच्छे से मिक्स करने के बाद हम लोग इसमें डाल देंगे अपने मुरमुरे जो कि हम लोगों ने रखे थे अलग से। आप लोग चाहो तो यहाँ पे पोहा भी डाल सकते हो, मैंने मुरमुरे का बनाया है इसलिए मैंने मुरमुरे डाले हैं क्योंकि काफ़ी टाइम से रखे हुए थे ना, और मैंने सोचा चलो इसी बहाने ये ख़त्म भी हो जाएंगे क्योंकि ऐसे तो ध्यान आ ही नहीं रहा था। मैंने भेलपूरी मंगाने के लिए मंगाया था बट भेलपूरी मैंने बनाई ही नहीं, तो मैंने कहा चलो आज ये मिक्सचर बना लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए इसको भी हम लो फ्लेम पे ही भुनेंगे अच्छे से। और मैंने सर आपको पता है इसका थोड़ा सा पैकेट मैंने खोला था तो इसको मैंने लो फ्लेम पे ही कम से कम 10 से 15 मिनट लो फ्लेम पे इसको मैंने अच्छे से फ्राई किया ताकि बिल्कुल कुरकुरा हो जाए। ऐसा ना हो कि सौगी सही रहे, क्योंकि एक बार अगर पैकेट खुल जाता है ना तो चीज़ें हो जाती हैं थोड़ी सी सौगी सी हो जाती है, खासकर ये वाली जो पफ राइस होता है ना मुरमुरा, ये थोड़ा सा हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। इसमें मुझे पूरे टोटल कम से कम दस मिनट लगे हैं। लो फ्लेम पे ही मैंने इसको अच्छे से भूना है, तब जाके ये अच्छे से थोड़ी कुरकुरी हुई है। यहाँ पे आराम से टूट रही है, वरना ये पहले थोड़ी सी चिपचिपी टाइप की हो गई थी, मतलब सौगी टाइप की हो गई थी, सॉफ्ट हो गई थी। तो यहाँ पे ये भी हमारा हो गया है कंप्लीट। और अभी मैंने इसमें ना कोई मसाला मिलाया है ना नमक मिलाया है। मुरमुरे में जो ऑलरेडी नमक था ना सिर्फ वही है। अब आगे चल के हम लोग इसके लिए नमक बनाएंगे, मतलब खट्टा मीठा कुछ मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है जार और इसमें मैं मिला रही हूँ एक चम्मच जीरा डाला है मैंने। उसके बाद मैंने डाला है काला नमक। काला नमक डालने के बाद अब मैं इसमें डालने वाली हूँ लाल मिर्च पाउडर। आप चाहो तो कश्मीरी वाला भी डाल सकते हो, मैंने ये नॉर्मल वाला डाला है जिससे कलर भी आएगा और तीखा भी रहेगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल दिया है थोड़ा सा चाट मसाला, शक्कर डाल दी है और इसके बाद हम थोड़ा सा इसमें डाल देंगे नमक और सात से आठ काली मिर्च डाल के हम लोग इसको पीस लेंगे अच्छा सा। तो यहाँ पे देखिए चटपटा सा मसाला बन के तैयार हो गया है अच्छे से। और अब हम लोग इसको मिला देंगे अपने मिक्सचर में। और गाइज़ ये वाला जो snacks है ना, आप लोग डब्बे में भर के रख लीजिए, महीनों चलेगा। बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हो, चाय के साथ दे सकते हो, कोई गेस्ट आया उसको दे सकते हो। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले मखाना मिलाया, फिर मैंने पीनट फ्राई करके पहले ही रखे हुए थे, मैं वो शूट करना भूल गई थी, वो मिला दिया। जो काजू बादाम थे वो मिला दिया, किशमिश मिला दी और दो चम्मच भर के जो हमने मसाला बनाया है वो मैंने मिला दिया है। तो कैसी लगी आप लोग को मेरी रेसिपी? I hope आप लोग को बहुत ही पसंद आई होगी। आप देख सकते हैं, देखने में ही बहुत ही लाजवाब लग रहा है। और ये एक ऐसा snacks है ना, इसको आराम से घर पे बना लो और महीनों दो महीनों बढ़िया खाओ। बस ये है कि इसको एयर टाइट डब्बे में रखो, वरना ये सौगी हो जाएगा। इसको मैं अब अच्छे से मिक्स कर रही हूँ दो चम्मच की मदद से, वो एक से बन नहीं रहा था, ताकि मसाला जो है नमक वो चारों तरफ अच्छे से फैल जाए। और ये किस किस को पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है, खासकर चाय के साथ, और चाय के साथ भी और दाल चावल के साथ भी बहुत अच्छा लगता है। और यहाँ पे ये हमारा मुरमुरे है वो बन के तैयार है। तो मैं तो जा रही हूँ अपने लिए सर्व करने, क्योंकि अब मेरा चाय का टाइम हो गया है। तो मैंने सोचा चलो चाय भी बना लेते हैं और साथ में अभी हमारा बन ही गया है। मुश्किल से मुझे इसको बनाने में आधा घंटा लगा है। और जिस प्लेट में मैंने काजू निकाला था उसी प्लेट में मैंने अपने लिए निकाल लिया है। तो आप लोग भी जाइए, वेट किस बात का कर रहे हैं, सेव करिए रेसिपी और बनाइए और मुझे बताइएगा कि आप लोगों को कैसा लगा और कैसा बना। आप लोग अपने हिसाब से जो भी ड्राई फ्रूट्स हैं आपके पास या नहीं भी है ना, आप सिर्फ मुरमुरे और मखाने का भी बना सकते हो, बहुत टेस्टी लगेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।